हेलो बच्चों, क्या हालचाल बच्चों। अब हम क्वेश्चन नंबर 3 करते हैं exercise 13.5 का। क्या लिखा है क्वेश्चन में? A cuboidal vessel is 10 metre long and 8 metre wide, how high must it be made to hold 380 cubic metres of a liquid. यहाँ पर हमको एक वेसल है क्यूबॉइडल शेप में है जिसका लेंथ और विड्थ दी हुई है और हाइट पूछी जा रही है, और हमको इसका वॉल्यूम भी दिया हुआ है कि ये कितना लिक्विड को होल्ड कर सकता है, यानी उसका वॉल्यूम दिया हुआ है। तो सिंपल सी चीज़ है, वॉल्यूम वाला फॉर्मूला लगाएंगे, उसमें बाकी सारी वैल्यूज पुट करेंगे और हाइट फाइंड आउट कर लेंगे। चलिए करते हैं क्वेश्चन। लेंथ दी हुई है 10 मीटर, ब्रेथ दी हुई है 8 मीटर और वॉल्यूम दे रखा है इसका हमको 380 क्यूबिक मीटर। यहाँ क्यूबिक मीटर में दिया है तो सिंपल वॉल्यूम हो गया वो हमारा। अब हमको हाइट इसकी फाइंड आउट करनी है, तो फॉर्मूला लगाते हैं हम कि volume of vessel is equal to L B H. तो वॉल्यूम हमको गिवन है 380 और एल दिया है 10, ब्रेड दिया है 8 और ये एच हमको दी नहीं है, एच हमें फाइंड आउट करनी है। तो ठीक है, ये हो गया हमारा 380 और ये 80 और इंटू एच। तो एच की वैल्यू क्या हो जाएगी, 380 अपॉन 80, 0 से 0 कट जाएगा। अब हम 8 से इसको, 8 से 38 को हम डिवाइड कर देते हैं, तो क्या हो जाता है, एट फोर ज़ा थर्टी टू, बचा यहाँ पर 6, यहाँ पर डेसिमल लगाया, 0 उतारा, तो एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, फोर बचा, यहाँ पर हमने फिर ये 0 किया तो एट फाइव ज़ा फोर्टी। तो हमारा आंसर क्या आ गया, एच इज इक्वल टू हमारा आ गया 4.75। ये हमारी मीटर में इसकी हाइट आ गई वेसल की।